डियर सब्सक्राइबर, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड, आज हम बात करने वाले मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना। आप लोग फ्रेंड जितने भी कैंडिडेट पचास हज़ार के लिए अप्लाई किए वो लोग फ्रेंड अपना स्टेटस को कैसे चेक करेंगे? मतलब कि फ्रेंड आप लोगों ने पचास हज़ार के लिए ऑनलाइन किया है, या फिर आपको स्टेटस चेक करना है, या फिर अप्लाई करना है, या फिर आपका लिस्ट में नाम चेक करना है, सारे टॉपिक पे फ्रेंड मैंने वीडियो को अपने चैनल पे बना के अपलोड कर दिया है। वो भी फ्रेंड सडनली, मतलब कि आपको कुछ दिन पहले का ही आपको देखने के लिए मिलेगा, एक दो दिन पहले, क्योंकि 31 दिसंबर तक फ्रेंड लास्ट डेट है फॉर्म फिलअप करने के लिए। तो आप पुराने भी वीडियो देख सकते हैं, मेरे चैनल पे ऑलरेडी बना हुआ है, आप नए सेशन से भी देख सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे इस बार ऐसा यूनिवर्सिटी रहा है जिसका जो कि लिस्ट में नाम नहीं रहा है स्टूडेंट सबका, जिसकी वजह से परेशानी हुआ है। तो फाइनली फ्रेंड बहुत सारी यूनिवर्सिटी और स्टूडेंट का नाम अब जाकर के बहुत सारे, मतलब समझिए कि आपका जो कि 95% अपडेट हो चुका है। जितने भी फ्रेंड 2023 वाले भी सेशन का जो कैंडिडेट है सभी का नाम आपका आ चुका है। तो आप लोग को फ्रेंड कैसे अपना स्टेटस चेक करना है, जो भी पचास हज़ार के लिए ऑनलाइन किए हैं, आप अपना फॉर्म भरे हैं कि आपको चेक करना है कि आपका रिजेक्ट हुआ या फिर आपका कहाँ तक प्रोसेस गया है, तो आप लोग अगर चेक करना चाहते हैं फ्रेंड तो आज मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर फ्रेंड आ जाना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, सिंपली क्लिक करेंगे आप आ जाएंगे। इस वेबसाइट पर फ्रेंड आने के बाद आपको क्या करना है कि देख सकते हैं आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने मिलता है। अगर आपको अपना लिस्ट में नाम चेक करना है तो रिपोर्ट पे क्लिक करके यहाँ से आपको जो है कि लिस्ट ऑफ एलिजिबिलिटी स्टूडेंट पे क्लिक कर सकते हैं, या फिर अप्लाई करना है तो यहाँ से आप स्टूडेंट पे क्लिक करके रजिस्ट्रेशन फॉर स्टूडेंट पे क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं, या लॉगिन करना है, यूजर आईडी आने के बाद आपको लॉगिन करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। या फिर अगर आपको जो कि अपना स्टेटस चेक करना है तो फ्रेंड उसके लिए स्टूडेंट पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से फ्रेंड आपको देखने के लिए मिलता है चेक रजिस्ट्रेशन स्टेटस। तो सिंपली फ्रेंड आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे फ्रेंड क्लिक करेंगे, एक चीज फ्रेंड देख सकते हैं आपको यहाँ पे क्लियर बताया गया है, अगर फ्रेंड आपका बैंक अकाउंट आपका आधार कार्ड से डीबीटी नहीं है, अगर आधार सीडिंग नहीं है तो आपका पैसा कभी अकाउंट में नहीं आएगा। तो इसलिए फ्रेंड आपको अपना अकाउंट को जाके आधार लिंक करवाना है, डीबीटी करवाना है। अगर नहीं है तो आप जरूर एक बार बैंक जाके कंफर्म करवा ले कि आपका अकाउंट जो कि आधार डीबीटी किया हुआ है, तो आपका पैसा तुरंत और बहुत जल्दी वेरीफाई हो जाएगा, सारा चीज फ्रेंड हो जाएगा आपका। और यहाँ पे फ्रेंड स्टेटस चेक करने के लिए जितने भी कैंडिडेट पचास हज़ार के लिए अप्लाई कर चुके हैं वो फ्रेंड अपना स्टेटस कैसे चेक करेंगे, तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है यूनिवर्सिटी। सबसे पहले आपको यूनिवर्सिटी को सिलेक्ट करना है, जिस भी आप यूनिवर्सिटी का देखना चाहते हैं। अगर इग्नू से फ्रेंड आप सभी ने बीए कंप्लीट किया हो तो इग्नू वाले भी कैंडिडेट फ्रेंड यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं फ्रेंड। तो ये चीज को फ्रेंड आप ध्यान में रखेंगे। यहाँ से अपना यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करेंगे, जिस भी यूनिवर्सिटी से आप आते हैं, जिस भी यूनिवर्सिटी से अप्लाई किया है यूनिवर्सिटी को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से अपना रजिस्ट्रेशन नंबर देंगे, जो भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आपको पता होगा फ्रेंड, अगर आपने फॉर्म फिलअप किया है तो आप मोबाइल से भी चेक कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अपना रजिस्ट्रेशन नंबर देंगे, अपना यहाँ से मोबाइल नंबर देंगे, जो भी मोबाइल नंबर डाले थे फॉर्म फिलअप करते समय वो अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। और यहाँ पे फ्रेंड आपको क्या करना है, गेट स्टेटस पे क्लिक करना है सारा डिटेल्स को फिल करने के बाद अच्छी तरह से। जैसे फ्रेंड आप यहाँ पे गेट स्टेटस करते हैं तो आपका फ्रेंड सारा डिटेल्स यहाँ पे आ जाता है। देख सकते हैं फ्रेंड आपका bank details, account status, residential, resident status, verification status, finalize status, सारा चीज। थोड़ा सा फ्रेंड स्क्रॉल करके नीचे आ जाता हूँ मैं। नीचे आएंगे फ्रेंड तो देख सकते हैं यहाँ पे फ्रेंड आपको कैंडिडेट का नाम फ्रेंड देखने के लिए मिलेगा, कैंडिडेट का फादर्स नंबर, मोबाइल नंबर, आपका सारा चीज, बैंक स्टेटस फ्रेंड आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। और यहाँ पे स्टेटस में देख सकते हैं फ्रेंड आपको पेंडिंग देखने के लिए मिलता है, आपका रेसिडेंटल भी फ्रेंड यहाँ पे आपका आ जाता है। उसके बाद आपका जो कि रेसिडेंटल स्टेटस वो भी फ्रेंड आपको यहाँ पे पेंडिंग देखने को मिलता है। आपका सारा चीज़ फ्रेंड यहाँ पे पेंडिंग, मतलब कि फ्रेंड अभी इस कैंडिडेट का कुछ भी यहाँ पे वेरीफाई नहीं हुआ है, तो इसलिए फ्रेंड आपको ये आपका इसका पेंडिंग है। पेंडिंग है मतलब कोई दिक्कत नहीं फ्रेंड, अभी आपका अंडर रिव्यू में है। अगर आपका वेरीफाई होगा तो यहाँ पे आपको वेरीफाई देखने के लिए मिलेगा। आपका जो भी फ्रेंड यहाँ पे डिटेल से वेरीफाई दिखेगा। जैसे जैसे वेरीफाई होगा, जैसे नाम आपका वेरीफाई होगा तो यहाँ पे नाम के आगे पेंडिंग है, यहाँ पे वेरीफाई होगा या रिजेक्ट होगा तो रिजेक्ट होगा। अगर रिजेक्ट है तब आपको टेंशन की बात है, अगर रिजेक्ट नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, पेंडिंग में तो वेट कीजिए, आपका फ्रेंड जल्दी वेरीफाई हो जाएगा। क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट का डाटा जा रहा है जिसको चेक करने में, वेरीफाई करने में समय लगता है, तो आपको थोड़ा सा वेट करना होगा कुछ दिन तक। आपका फ्रेंड यहाँ पे सारा चीज़ वेरीफाई हो जाएगा, आपका बैंक अकाउंट स्टेटस वेरीफाई हो जाएगा, रेसिडेंटल, उसके बाद यहाँ पे वेरीफाई स्टेटस में सभी चीज़ जैसे आपका रेसिडेंटल, बैंक, आधार, नाम, सब चीज़ वेरीफाई होने के बाद आपको तब जाकर के यूजर आईडी पासवर्ड आता है, तब जाकर के आप यहाँ पे वेरीफाई जो कि लॉगिन करके आप जो कि फाइनलाइज करेंगे। तो इसलिए फ्रेंड अभी आपको वेट करना है। तो फ्रेंड ये स्टेटस चेक करने का कंप्लीट प्रोसेस है और यहाँ पे आपको वेट करना है। अगर आपका एक भी पेंडिंग है तो फ्रेंड आपको वेट करना है। जैसे जैसे यहाँ सारा चीज़ वेरीफाई हो जाएगा, यूजर आईडी पासवर्ड आएगा, तब आपको फ्रेंड लॉगिन करके फ्रेंड आपको जो है कि अपना फाइनलाइज करना है, फॉर्म को फाइनल सबमिट करना है। उसके बाद आपके अकाउंट में पेमेंट फ्रेंड आएगा। लेकिन और एक चीज़ यहाँ ध्यान रखेंगे कि अगर डीबीटी नहीं है तो फ्रेंड ये जरूर आप करवा ले अच्छी तरह से। ये फ्रेंड अप्लाई करने के बाद स्टेटस चेक करने का कंप्लीट प्रोसेस था। तो आई होप कि फ्रेंड आपको वीडियो अच्छा लगा हो। फ्रेंड वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक करके बताएं, चैनल पर नहीं तो जरूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते फ्रेंड किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much watching this video friend. Friend मैं एक चीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज़ आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फ्रेंड, थोड़ा सा सपोर्ट करें, क्योंकि मैं आपके लिए फ्रेंड इतने अच्छे अच्छे वीडियो लेके आता हूँ और मैं फ्रेंड कोशिश करता हूँ कि आपको टाइम टू टाइम वीडियो दे पाऊँ, बट फ्रेंड थोड़ा सा डिले हो जाता है, लेकिन जरूर फ्रेंड आप लोग शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ जितने भी गर्ल्स कैंडिडेट हैं वो लोग अपना अप्लाई करके पचास हज़ार का लाभ ले सके friend. Thank you so much watching this video friend.